तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो, इसमें बेसिकली क्या कहा जा रहा है। ये नीट 2000 आया था 22 में, और इस क्वेश्चन में बेसिकली ये कहा जा रहा है कि अपने पास रेडियो एक्टिव सैंपल है X one and X two, decay constant यहाँ पे दिया हुआ है टेन है एक का, टेन लैम्डा एक का लैम्डा है, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू का क्वेश्चन है। If they initially have same number of nuclei, then the ratio of the number of nuclei x1 to x2 one upon e after time t, मतलब टी टाइम बाद, मतलब एक सैंपल है, रेडियो एक्टिविटी सैंपल है, ये डीके हो रहा है, ठीक है। तो ऑब्वियसली जो टी, जब टाइम जीरो था तो इस पे एन नॉट था, तो टी टाइम बाद का आपको फार्मूला होगा कि कितना बचा है, एन नॉट ई की power minus lambda T use कर सकते हैं, ठीक है ना। आपको ये फार्मूला याद होगा कि इसको कब यूज करते हैं, जब एन नॉट क्या है, जब समय जीरो था, लैम्डा कांस्टेंट है, और एन जो है यहाँ ध्यान रखना रिमेनिंग है, रिमेनिंग मतलब बचा हुआ है, ठीक है ना, बचा हुआ सैंपल है। तो इसी को दो बार लगा देते हैं, X one is equal to, यहाँ पे X one is equal to मान लो शुरू में एक्स नॉट था, ई की power minus ten lambda T, equation number first, या और यहाँ से X two is equal to यहाँ से एक्स नॉट सेम है, ई की पावर माइनस लैम्डा टी, ये आ गया दोनों। अब मैं क्या करूँ, डिवाइड कर दूँ, एक्स वन से एक्स टू को अगर मैं डिवाइड कर देता हूँ तो ये आ जाए एक्स नॉट खत्म हो जाएगा, ई की पावर माइनस टेन लैम्डा और ई की पावर माइनस लैम्डा टी यहाँ बचेगा। तो यहाँ पे ई की power minus ten lambda T और प्लस यहाँ से लैम्डा टी, तो यह आ जाएगा ई की power minus nine lambda T. तो इसका मतलब ये हुआ X one upon X two की यहाँ वैल्यू दिया हुआ वन अपान ई, तो यहाँ से वन अपान ई की जो वैल्यू आ जाएगी ई की power minus nine lambda T, ठीक है। X one upon X two की इसकी वैल्यू रख दी है बच्चों, तो यहाँ से तुम इसको सॉल्व करो तो ई की पावर माइनस वन और ई की power minus nine lambda T, ठीक है। तो यहाँ से पावर सेम बेस सेम है, तो ई की पावर यहाँ से इक्वेट में कर देता हूँ माइनस नाइन लैम्डा टी, ये कुछ नहीं है, तो ये माइनस माइनस ख़त्म हो गया, तो टी की जो वैल्यू आ जाएगी यहाँ से T is equal to one upon nine lambda के बराबर आ जाएगा, ठीक है ना। तो वन अपान नाइन लैम्डा मतलब बी ऑप्शन अपना सही हो जाएगा। Thank you.